नमस्कार साथियों, welcome to apni university. दोस्तों, NET JRF के बारे में बात करने वाला हूं, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बताने वाला हूं और बहुत सारे विद्यार्थी अब मैसेज कर रहे हैं, बहुत सारे विद्यार्थी पूछते हैं, फ़ोन करते हैं कि सर जेआरएफ करना, नेट तो आ, हो सकता है, हो जाएगा, लेकिन जेआरएफ में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, जेआरएफ करना आसान है या टफ है या कठिन है, क्या करें सर, इसका इसके बारे में कुछ बताइए। तो काफ़ी क्यूरीज जब आती है तो मैंने सोचा इसके ऊपर क्यों ना बात कर ली जाए, क्यों ना जो मेरा एक्सपीरियंस है उसके ऊपर बात कर ली जाए। और क्या वास्तव में NET JRF करना, नेट तो मान लो फिर भी हो जाता है, जेआरएफ करना, जूनियर रिसर्च फेलोशिप, काफ़ी विद्यार्थी नए जो हैं वो जानते भी नहीं होंगे, जेआरएफ करना कठिन है या आसान है। ठीक है, देखो जाहिर सी बात है, आपने सोचा होगा कि सर तो जो है वो आसान ही बताएंगे, क्योंकि सर ने जो है एमए प्रीवियस में जेआरएफ कर लिया था, एमए प्रीवियस के साथ एमए फाइनल होते होते असिस्टेंट प्रोफेसर बन गए, तो सर के लिए आसान होगा, लेकिन हमारे लिए कैसे? ठीक है, ये क्वेश्चन मैं बताऊंगा तो भी आपके मन में आएगा। ठीक है, इसके ऊपर हम बात करते हैं कि आसान है या कठिन है, दोनों पक्ष को लेकर मैं बात करूंगा, दोनों चीज़ों को लेकर मैं बात करूंगा। सबसे पहले मैं हमेशा कहता हूं कि सपने आपको बड़े देखने चाहिए, शुरुआत पहले करनी चाहिए, शुरुआत शून्य से करनी चाहिए और शून्य से शुरुआत करने से कभी नहीं घबराना चाहिए। ठीक है, सबसे पहले मैं ये बात कहूँगा। दूसरा, NET JRF में दो चीज़ें हैं, आप सब जानते हैं, एक पेपर वन है, एक आपका क्या है पेपर वन है, और एक जो है पेपर टू है जो आपका सब्जेक्ट डोमेन सब्जेक्ट है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें जो है महत्वपूर्ण है। होता क्या था कि मेरे ज़माने की बात करूं, मेरा ज़माना बहुत ज़्यादा पुराना नहीं हुआ है, ठीक है, कुछ ही समय और लेकिन लेकिन जब हमने NET JRF किया था तो उस समय जो है थोड़ा सा पेपर का लेवल अलग था, थोड़ा सा पेपर का ट्रेंड अलग था। पिछले तीन साल में अगर हम देखें, दो साल में देखें, तो अब थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हो गया है। ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर जो है आगे आपका बड़ा सपना होना चाहिए जेआरएफ करना करने के लिए, नेट करने के लिए एक मोटिवेशन अंदर से आना चाहिए कि मुझे नेट नहीं करना है, नेट से कुछ बड़ा करना है। नेट तो मेरी पहली सीढ़ी है, सेकंड सीढ़ी जेआरएफ है, थर्ड सीढ़ी जो है वो जो टॉप की सीढ़ी है वो अपना असिस्टेंट प्रोफेसर होना चाहिए। ठीक है, तो अगर मेरे टाइम की बात करूं तो थोड़ा पेपर का ट्रेंड अलग था, अब पेपर का ट्रेंड थोड़ा सा अलग आने लग गया। अब वास्तव में मैं ये कह दूं यहाँ पे आपको रुझाने आपको रिझाने के लिए कि जो है डरो मत, जो है ये NET JRF करना बहुत आसान है, तो ये मेरे हिसाब से आपके साथ एक जस्टिस नहीं होगा। और मैं ये कह दूं कि नेट का पेपर इतना कठिन है, इसके लिए तो जो है कई सालों साल पढ़ाई करनी पड़ती है, बहुत सारी किताबें पढ़नी पड़ती है, तो मुझे लगता है कि ये भी आपके साथ जस्टिस नहीं है। ठीक है, मीडियम जो मध्य मार्ग है, ठीक है, मीडियम जो पाथ है वो ये है कि ना तो बहुत आसान है ना ही बहुत कठिन है। आसान इसलिए है कि आप जब बड़ा सोचते हैं तो आसान हो जाता है, कठिन इसलिए है कि आप संकीर्ण सोचते हैं तो वो कठिन हो जाता है। ठीक है, इसके ऊपर हम डिटेल से बात करेंगे। उससे पहले मैं ये मानता हूं कि दो तरीके के इस NET JRF के लिए विद्यार्थी होते हैं। ठीक है, एक वो विद्यार्थी होते हैं जो पीजी में होते हैं, अभी पीजी फाइनल कर रहे हैं या पीजी में हैं, तो एक तो जो है पीजी प्रीवियस में होते हैं। ठीक है, जो पीजी प्रीवियस है, चाहे एमए प्रीवियस हो या कोई सा भी आपका जो है आप पीजी प्रीवियस में हैं तो मुझे लगता है कि जो पीजी प्रीवियस के स्टूडेंट हैं और एक जो है पीजी फाइनल के विद्यार्थी होते हैं, ठीक है, पीजी फाइनल के विद्यार्थियों को इस एग्ज़ाम को एक चुनौती के रूप में लेना चाहिए, ठीक है, कि एक जो है चैलेंज के रूप में लेना चाहिए, कि चुनौती के रूप में लेना चाहिए, ठीक है। और पीजी जो प्रीवियस के विद्यार्थी उनके लिए मैंने मैं कहूँगा कि आपके लिए ये जो गोल्डन चांस है, क्या है आपके लिए एक गोल्डन चांस है। अगर आपके अंदर समझदारी है, मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि पीजी नहीं यूजी फाइनल के विद्यार्थी भी NET JRF की तैयारी करना शुरू स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपने ये ठान लिया है कि मुझे इस सब्जेक्ट में पीजी करना है तो एमए के साथ में, बीए थर्ड ईयर के साथ में भी जो है आपकी इसकी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो पीजी प्रीवियस के लिए गोल्डन चांस इसलिए है कि अभी से आपने तैयारी स्टार्ट कर दी, पूरे अपने हथियार तैयार कर लिए, सब्जेक्ट को जो है सब्जेक्ट के साथ खेलना स्टार्ट कर दिया, सब्जेक्ट को अच्छे से करना स्टार्ट कर दिया, पीवाईक्यूज पढ़ने स्टार्ट कर दिए, सब्जेक्ट की अच्छी अच्छी किताबें पढ़ना स्टार्ट कर दी, तो आपका गारंटी के साथ कह रहा हूँ कि पीजी प्रीवियस मतलब, मतलब एमए प्रीवियस में आपका जो है क्या हो जाएगा, जेआरएफ हो जाएगा, नेट आराम से हो जाएगा। लेकिन थोड़ा सा जो है हार्ड वर्क करना पड़ेगा, थोड़ा सा खेलना पड़ेगा, थोड़ा सा बड़ा सोचना पड़ेगा, ठीक है। अगर ये पीजी एमए प्रीवियस में आप कर लेते हैं तो आपके लिए इससे बड़ा कोई गोल्डन चांस हो ही नहीं सकता है। आपका कॉन्फिडेंस डबल बढ़ जाएगा, आपको कॉन्फिडेंस चार गुना जो है अधिक बढ़ जाएगा। ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण है। अगर ये कर लिया तो आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी। दूसरा है पीजी फाइनल के जो विद्यार्थी हैं, इनके लिए चुनौती मैं इसलिए कहता हूं क्योंकि पीजी फाइनल करने के बाद आप कोचिंग करोगे, पीजी फाइनल करने के बाद आप तैयारी करोगे, पीजी फाइनल करने के बाद आप जो है सारी चीज़ें करोगे, आपका एक या दो साल बहुत तेज़ी से वेस्ट हो जाएगा। और मैं ये मानता हूँ कि एमए फाइनल या पीजी के विद्यार्थियों के लिए ये गोल्डन पीरियड होता है। इसमें एक दिन एक क्षण जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है और आपके ऊपर बहुत ज़्यादा और सारी चीज़ों का प्रेशर बढ़ता है। तो इस बात का विशेष तौर पे ध्यान रखना चाहिए कि आपको इसमें चुनौती के रूप में लेना है, आपको दिन रात एक करना है, तब चीज़ें अपने लिए आसान हो जाएगी। हार्ड कुछ नहीं है, बहुत आसान है। अगर मैं कर सकता हूँ, ठीक है, आप भी कर सकते हैं। हमारे टाइम इतना अधिक जो है इसका रोमांच नहीं था, मतलब इतना अधिक जेआरएफ का जो है वो जो माहौल नहीं था कि जेआरएफ इतनी महत्वपूर्ण हो जाती है। अगर आप बड़ी तैयारी सोचते हैं कि मुझे यूपीएससी देना है, मुझे आरएस की तैयारी करनी है, मुझे असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करनी है, तो जेआरएफ आपके लिए रामबाण है, ठीक है, एक संजीवनी बूटी की तरह कार्य करेगी, क्योंकि आपकी जो बेरोजगारी है वो दूर हो जाएगी जेआरएफ से। केवल चार से छः महीने, तीन महीने अगर ढंग से आप टिक के पढ़ाई कर लेते हैं तो आपके लिए चीज़ें आसान हो जाती है। पीजी कर चुके विद्यार्थी हैं वो दो तीन साल और इसमें वेस्ट कर देते हैं, मैंने बहुत देखा है। जो जनरली पीजी के दौरान जागते नहीं है वो बाद में जागते हैं, तो उनका एक दो साल जो है ऐसे निकलता है कि उनको पता ही नहीं चलता है, उनको जेआरएफ बहुत टफ लगने लगता है, बहुत अधिक कठिन लगने लगता है कि जेआरएफ हमारी तो हो ही नहीं पाएगी। नेट हो जाए तो कम से कम असिस्टेंट प्रोफेसर का तैयारी कर लें, एग्जाम दे दे, इस लायक हो जाए, कहीं प्राइवेट कॉलेज में पढ़ा लें, ठीक है। उनका बहुत छोटा संकीर्ण टारगेट होता है जो पीजी कर चुके होते हैं या इतनी मेहनत नहीं कर पाते। ऐसा नहीं कि सारे नहीं कर पाते, करते हैं, बाद में भी करते हैं, लेकिन वो समय जो इंपॉर्टेंट था, ये जो आपका प्रीवियस ईयर का, फाइनल ईयर का, ये समय निकल चुका होता है।
यहाँ आते आते जो है थोड़ा सेचुरेशन भी आती है, थोड़ी जिम्मेदारियाँ भी आती है, थोड़ा तैयारी करना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो इस बात को ध्यान में रखना है। ये दो तरीके के विद्यार्थी हैं, जितना पहले जागोगे उतना ही जो है मंजिल पर पहले पहुंचोगे, जितना पहले सोचोगे, जितना जल्दी स्टार्ट करोगे उतना ही जल्दी मंजिल आपको मिलेगी, जेआरएफ आपके लिए आसान हो जाएगी। ठीक है, अब बात यही है कि जेआरएफ आसान या कठिन। ठीक है, देखो आसान कब है, कठिन कब है। जब आपने ठान लिया, मान लिया कि ये कठिन है, मैं नहीं कर पाऊंगा, तो आपके लिए कठिन है। ठीक है, आप सही कंटेंट नहीं पढ़ते हैं, आप हार्ड वर्कर नहीं हैं, आप डिसिप्लिन में नहीं रहते हैं, आपने एक टारगेट नहीं लिया, कई टारगेट साथ में ले लिया है, तो ये आपके लिए क्या हो जाएगी, कठिन हो जाएगी। कठिन कब है ये बता रहा हूँ। ठीक है, आसान कब है, आप डिसिप्लिन में हो, आपने सोच लिया, ठान लिया, मान लिया कि आसान है, मैं कर लूँगा। ठीक है, आपने पीवाईक्यूज पढ़ना स्टार्ट कर दिया, आपने राइट कंटेंट पढ़ना स्टार्ट कर दिया, आपने राइट टाइम पर जो है जाग गए हैं। ठीक है, और पूरा डेडिकेशन के साथ, होल डेडिकेशन के साथ तीन से चार महीने आप सब्जेक्ट के साथ खेल रहे हैं। सब्जेक्ट के अलावा कोई और कोई टारगेट नहीं है, केवल एक ही टारगेट है कि मेरा बस इस बार, इस जून में, इस दिसंबर में, जो भी आपका आगे एग्जाम आ, आता है, ठीक है, इस दिसंबर या इस जून में मेरा जेआरएफ होना चाहिए। इस डेडिकेशन के साथ आप तैयारी करते हैं तो आपके लिए बहुत आसान हो जाता है। मैं तो जेआरएफ को बहुत आसान मानता हूँ, अब बात कह रहा हूँ, ठीक है, बैलेंस है दोनों में, लेकिन इसलिए कह रहा हूँ कि जो हार्ड वर्कर है, आपको कोई एक्स्ट्रा टैलेंट की आवश्यकता नहीं है, आपको कोई एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, केवल पीवाईक्यूज पढ़ो, ट्रेंड एनालिसिस करो और खुद किताबें पढ़ो और एग्जाम दो, प्रैक्टिस करो, टेस्ट सीरीज निकालो, इससे ही आराम से आपका नेट हो जाएगा। थोड़े से जेआरएफ के लिए एक्स्ट्रा एफर्ट लगाएंगे तो गारंटी के साथ जेआरएफ हो जाएगा। हर छः महीने से एग्जाम होता है, जैसे ही जेआरएफ होगा आपका कॉन्फिडेंस बहुत अधिक बूस्ट हो जाएगा, कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, पीएचडी में एडमिशन मिल जाएगा, स्कॉलरशिप मिलेगी। अब चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी करो, चाहे यूपीएससी आईएएस की तैयारी करो, चाहे आरपीएससी आरएस की तैयारी करो, चाहे स्कूल व्याख्याता फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करो, आपके लिए वो, वो सारी चीज़ें आसान हो जाएगी, बहुत राह आसान हो जाएगी। इसलिए मैं कहता हूँ ये जेआरएफ जेआरएफ नहीं है, ये रामबाण है, ये हमारे लिए संजीवनी बूटी की तरह कार्य करता है। एक बेरोजगार विद्यार्थी को जो है बहुत अधिक एनर्जी देकर उसको वापस जो है रणभूमि में खड़ा कर देता है। ये जेआरएफ है, इसको इतना आसान नहीं लेना है। जितना सीरियस लेंगे, जितना इसको जो है एक सक्रियता के साथ, गंभीरता के साथ तैयारी करेंगे, उतना ही आपके लिए बहुत अच्छा होगा। तो मान लीजिए ये आसान है, हार्ड नहीं है, बस एक ही शर्त है, डिसिप्लिन और डेडिकेशन और आपके, आपका हार्ड वर्क। अगर ये चार महीने मुझे दे दीजिए, आप तीन महीने मेरे साथ लग जाइए, गारंटी के साथ जेआरएफ करवा के आपको दिखाऊंगा। बस मेहनत करनी पड़ेगी, जो चीज़ें बताई है वो करनी पड़ेगी। ठीक है, आसान कैसे और कर सकते हैं? जो नए विद्यार्थी हैं वो एनसीईआरटी से शुरू करते हैं। एक बार उस सब्जेक्ट की एनसीईआरटी पढ़ लीजिए अच्छे से, थोड़ा सा बेस भूमिका बन जाएगी। फिर जो है बुक्स पे आना है, कंटेंट पे आना है, कोचिंग लेना चाहते हैं कोचिंग ले लीजिए, ताकि कॉन्सेप्चुअल और जो है तथ्यात्मक फैक्चुअल दोनों आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए।
नोट्स पढ़ सकते हो, जो भी आपका सब्जेक्ट है। जैसे भूगोल के विद्यार्थी हैं उनके लिए मैंने शानदार नोट्स निकाले हैं, वो पढ़ सकते हैं। क्वेश्चन बैंक, प्रश्न बैंक निकाली है, वो पढ़ सकते हैं। अन्य आपके जो भी सब्जेक्ट डोमेन है उसके आप पढ़ सकते हो। साथ में पीवाईक्यूज निकालेंगे तो पीवाईक्यू से क्या आप कर पाएंगे, ट्रेंड एनालिसिस कर पाएंगे। आपके माइंड में हमेशा रहेगा कि इस लेवल का क्वेश्चन आता है, इस लेवल का आ सकता है, मुझे इस लेवल की तैयारी करनी है, मेरा ये लेवल है। जितने पीवाईक्यूज कम से कम आपको जो है कम से कम पाँच बार पढ़ने चाहिए पिछले सात आठ सालों के, ठीक है। वैसे तो मैं कहता हूं कि जो भी सारे पीवाईक्यूज हैं नेट के वो सारे करने चाहिए, लेकिन कम से कम पांच बार पिछले लास्ट सेवन ईयर के आपको जरूर पढ़ने चाहिए, ठीक है। साथ में ट्रेंड एनालिसिस करेंगे तो इससे आपका जो चीज़ें आसान हो जाएगी। धीरे धीरे कंटेंट को सॉर्ट करते जाओ और आगे बढ़ते जाओ, कंटेंट को सॉर्ट करते जाओ, आगे बढ़ते जाओ, ऑटोमेटिक कॉन्फिडेंस आएगा। आपकी आत्मा बोलने लगेगी कि यस मैं कर लूँगा, मेरी चीज़ें सारी तैयार हैं, और तैयार कर लूँगा और सुधार कर लूँगा। अंदर से जो एक आवाज़ आएगी, उसको पहचानना है, उससे जुड़ना है, ठीक है। वही आपको जो है कॉन्फिडेंस देगी, वही आपको ताकत देगी। तो आसान है, ऐसे ही कुछ रास्तों से आपको आसान करना है। क्योंकि इसमें पेपर वन और पेपर टू दो चीज़ें होती है, ठीक है। दो पेपर होते हैं, एक जो पेपर वन होता है, आजकल थोड़ा सा पेपर वन का ट्रेंड चेंज हो गया, थोड़ा सा चीज़ें करंट अफेयर से पूछी जाती है, ठीक है। शिव सर और हमारी पूरी टीम शानदार करवा रही है, यूट्यूब पे फ्री करवा रहे हैं, ऐप पर भी कोर्सेज है, ठीक है, टेस्ट सीरीज, सारी चीज़ें आपके सामने हैं, आपके सामने सारी चीज़ें परोस दी गई है, आपको बस खाना है। अगर वो ही नहीं कर सकते तो आप ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाएंगे। जेआरएफ तो इस दुनिया का सबसे आसान जो है, ये सबसे आसान कॉम्पिटिटिव एग्जाम है। ये एग्जाम है ही नहीं, कॉम्पिटिशन है ही नहीं, क्योंकि हर छः महीने से एग्जाम होता है। तो यहाँ पे कॉम्पिटिशन, रियल कॉम्पिटिशन तो जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में उतरेंगे वो है। ये तो बहुत आसान है, इसलिए कह रहा हूँ आसान है। अगर इसको पार कर लिया तो आपकी कंपटीशन की दुनिया का जो है आधा यहाँ पर जो है बोझ हल्का हो जाएगा। चाहे आप कोई सा भी सब्जेक्ट में अच्छा एग्जाम देंगे उसको क्लियर कर पाएंगे, एक जोश आ जाएगा, एक जुनून आ जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ने का हौसला बढ़ जाएगा। तो ये आपको करना है, ऐसे ही आसान है, ठीक है, मानना है, करना है, ठीक है। कुछ चीज़ें जो कठिन क्यों है उस चीज़ों पर फोकस नहीं करना है। अगर उन चीज़ों को नेगेटिव जो चीज़ें हैं वो आपके माइंड में आ रही है तो कठिन लगेगी, तो उससे थोड़ा सा बाहर आना है, कंफर्ट जोन तोड़ना है, कंफर्ट जोन से थोड़ा बाहर आना है, ठीक है। तो इसलिए पहले से ही तैयारी कीजिए। नेट मैं कहता हूँ कि पीजी में है तो पीजी के साथ तैयारी कीजिए और पहले से ही तैयारी कीजिए। जितना जल्दी शुरू करेंगे उतना ही जल्दी आप मंजिल तक पहुंचेंगे। इस प्रकार का आपका सपना, एक टारगेट होना चाहिए। फाइनली कंक्लूजन यही है कि बहुत आसान है, कुछ भी हार्ड नहीं है। असंभव केवल वही है जिसकी हमने शुरुआत नहीं की है, इस बात को ध्यान रखिएगा। असंभव केवल वही है जिसकी हमने शुरुआत नहीं की है। नेपोलियन बोनापार्ट हमेशा कहता है कि मैदान में जो है उतरने से पहले, मतलब युद्ध हमेशा मस्तिष्क में जीते जाते हैं, मैदान में बाद में जीते जाते हैं। संकल्प की शक्ति आपकी मजबूत होनी चाहिए। जितना आपका डेडिकेशन, आपका डिटर्मिनेशन मजबूत होगा, स्ट्रोंग होगा, उतना ही चीज़ें आपके लिए आसान हो जाएगी। बस इस बात को ध्यान रखिएगा। इस मोटिवेशन के साथ, इस प्रेरणा के साथ आप तैयारी कीजिए कि मैं, मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर बनूंगा, मेरा बड़ा सपना है, ये तो छोटा सपना है, इसको आप पार करना आसान है। तो चीज़ें आपके माइंड में जो बोझ लग रहा है ना, वो बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट में उतरिए, पीवाईक्यूज कीजिए, थोड़ा पढ़िए, थोड़ी मेहनत करिए, दिन रात एक करिए। करना क्या है, पढ़ना ही तो है, मजदूरी तो नहीं करनी है ना आपको जाके। आपको कोई लोहा नहीं उठाना है, आपको कोई जो है पत्थर नहीं उठाना है, आपको कोई पसीना नहीं आने वाला है। बस एक कमरा, एक टेबल, एक कुर्सी आपको चाहिए, एक छोटी लाइट चाहिए, बस बैठ के पढ़ना है। दुनिया में इससे सरल काम कोई नहीं हो सकता है, ये आपको मानना पड़ेगा। बस अगर यही नहीं कर सकते जीवन में कुछ नहीं कर पाएंगे, मेरा ये मानना है व्यक्तिगत तौर पे, ठीक है। आप सभी को रामनवमी है आगे, उसकी जो है ढेरों बहुत बहुत बधाइयाँ, ठीक है। इसके लिए 21% जो है आपके लिए हमने एक राम 21, ठीक है, आपको कोड अप्लाई करना है, 21% का हमने सारे कोर्सेज पे छूट दी है। NET JRF के कोर्सेज हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर के कोर्स हो, सारी टेस्ट सीरीज हो, चाहे स्कूल व्याख्याता फर्स्ट ग्रेड के जो है सब्जेक्ट के कोर्सेज हो, सारे कोर्सेज पे हमने आपके लिए क्या की है, एक ये 2 दिवसीय हमने एक ऑफर दिया है। विद्यार्थियों के बहुत मैसेज आते हैं कि सर फेस्टिवल का हम इंतजार करते हैं, तो आप सब जो ऐप पर जाइएगा, ऐप डाउनलोड कीजिएगा, इसकी 21% का राम 21 कोड अप्लाई करेंगे, ठीक है। 2 दिन का ऑफर है, ये कोड अप्लाई करेंगे तो आपका कोड यहाँ पर अप्लाई हो जाएगा, फीस आपकी काफ़ी कम हो जाएगी, ठीक है। और मुझे लगता है कि इस सीजन का ये लास्ट मतलब लास्ट फेस्टिवल है, इसके बाद में कोई ऑफर नहीं आएगा, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। और राम भगवान से आप सीख सकते हैं, उनके डिसिप्लिन से सीख सकते हैं, उनके डेडिकेशन से सीख सकते हैं, उनके समर्पण भाव से आप सीख सकते हैं। तो आप सभी को अगेन रामनवमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। apni university ऐप डाउनलोड करना, इस पर आपको ज्योग्राफी के notes, geography test series, geography की सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, हिस्ट्री और बाकी जो हमारे एजुकेटर हैं, साथी लोग हैं जो तैयारी करवा रहे हैं, उन सब का कंटेंट आपको यहाँ आपको शानदार मिलेगा, ठीक है। आप सभी को wish you all the very best. Again Ramnavami की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अपने जीवन में जो है राम के मूल्यों को, अपने जीवन में राम की नैतिकता को जरूर उतारेगा, जीवन अच्छा लगेगा, जीवन सुंदर होगा, जीवन आपका बहुरंगी होगा। अगेन आप सभी को wish you all the very best, good luck, thank you.